सही सुना आपने, दिल्ली के Rajendra Nagar में तीन छात्र डूबकर मर गए। तीन छात्र डूबकर मर गए जो आईएएस की परीक्षा की तैयारी कर रहे थे। अभी कुछ ही दिनों पहले 22 जुलाई को एक छात्र, 26 साल का एक छात्र जो आईएएस की परीक्षा की तैयारी कर रहा था, उसे इलेक्ट्रिक शॉक लगा और उसकी मौत हो गई। अब तीन छात्र डूबकर मर गए। क्या इस देश में कोई जान की कीमत है? सबसे बड़ी बात, इस मुद्दे पर भी राजनीति शुरू हो गई है। सबकी हम चर्चा करेंगे दोस्तों, मगर सबसे पहले खबर क्या है आपकी स्क्रीन पर। दिल्ली के old Rajendra Nagar में शनिवार शाम को भारी बारिश के बाद राव आईएएस कोचिंग सेंटर की इमारत के बेसमेंट में पानी भर जाने के बाद तीन छात्रों की मौत हो गई है। चार घंटे से अधिक समय तक ये छात्र बेसमेंट में फंसे रहे और पानी में डूबने से इनकी जान चली गई। बचाव अभियान शुरू होने के कुछ घंटों के बाद दो छात्राओं के शव बाहर निकाले गए, जबकि तीसरे छात्र का शव देर रात बरामद किया गया है। ये सभी सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे थे। वहीं पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज कर दिया है और कुछ लोगों को हिरासत में लिया है। आपकी स्क्रीन पर यह है नवीन, जो केरल से आया था आईएएस की परीक्षा की तैयारी करने। उन तीन छात्रों के मां-बाप का क्या हाल होगा, आप क्या उसकी कल्पना कर सकते हैं? उनकी पहचान क्या है, मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों। जानकारी के मुताबिक पहला शव दस बजकर चालीस मिनट पर मिला, दूसरा शव रात ग्यारह बजकर अट्ठारह बजे मिला और तीसरा शव एक बजकर पांच मिनट पर मिला। रेस्क्यू ऑपरेशन तीन बजकर इक्यावन मिनट पर पूरा हुआ, जो कि करीब आठ घंटे तक चला। मृतकों के नाम हैं श्रेया, जिसकी उम्र 25 साल है, नेविन डेल्विन, जिसकी उम्र 28 साल की है, और तानिया, जिनकी उम्र 25 साल की है। और इसमें यह छात्र, जिसे आप देख रहे हैं कि वो एक गेट के साथ चिपका हुआ है, इसे भी इलेक्ट्रिक शॉक लगा था 22 जुलाई को और उसकी मौत हो गई थी। जिम्मेदारी किसकी है, मैं आपसे समझना चाहता हूं। दिल्ली के अंदर केजरीवाल सरकार कायम है, एमसीडी पर भी आम आदमी पार्टी का राज है, तो क्या अब भी आम आदमी पार्टी दोष जो है वो LG को देगी? और सबसे बड़ी बात, विनय कुमार सक्सेना, दिल्ली के LG खुद को दिल्ली का बॉस बनाते हैं, क्या उनकी जिम्मेदारी तय की जाएगी? कटघरे में स्थानीय विधायक दुर्गेश पाठक भी हैं। कटघरे में केजरीवाल का दिल्ली मॉडल है और कटघरे में आम आदमी पार्टी की एमसीडी है। कटघरे में दिल्ली के वो सात सांसद हैं। पिछले तीन बार से दिल्ली ने भारतीय जनता पार्टी को छप्पर फाड़ सीटें दी, सातों की सातों सीटें।
आम आदमी पार्टी को लगातार 60 से ज्यादा सीटें दी जा रही हैं, मगर यह हाल है दिल्ली का। सबसे पहले मैं आपको खौफनाक नजारा दिखाना चाहता हूं दोस्तों। ये देखिए, ये वो नजारा है जब बेसमेंट में देखिए पानी भर गया है और लोगों को बाहर निकाला जा रहा है। यह खौफनाक तस्वीर है दोस्तों, देखिए किस तरह से लोग निकाले जा रहे हैं। यह बिल्कुल शाम की तस्वीर है जब सूरज डूब चुका था और देखिए लोगों को किस तरह से निकाला जा रहा है। अब मैं आपको एक और तस्वीर दिखाना चाहता हूं जो Twitter से मिली है। यह पोस्ट की है एक्स यूजर हृदयेश चौहान ने। हृदयेश चौहान यह दावा कर रहे हैं जब यह दुर्घटना हुई थी शाम छह बजकर चालीस मिनट पर, तब वो वहां मौजूद थे और उन्होंने किसी तरह से अपनी जान बचाई। यह देखिए वो वीडियो, करीब 18 सेकंड का यह वीडियो है। उनका यह कहना था कि I am one of the survivor of this horrible incident. Within 10 minutes the basement was filled. उनका कहना था कि 10 मिनट के अंदर पूरे बेसमेंट में पानी भर गया था। छह बजकर चालीस मिनट पर हमने पुलिस को बुलाया, मगर वो लोग रात को 9 बजे पहुंचे। हृदयेश यहां दावा कर रहे हैं कि अगर पुलिस समय पर आ जाती, अगर रेस्क्यू ऑपरेशन जल्दी हो जाता तो वो 3 छात्र बच सकते थे। तानिया, श्रेया, नेविन, इनकी मौत का जिम्मेदार कौन है? मैं इसे सरासर हत्या मानता हूं। अब मैं आपको एक और तस्वीर दिखाना चाहता हूं, एक और वीडियो जो सिहरन पैदा करने वाली है। देखिए किस तरह से पानी से उस लाश को निकाला जा रहा है। मैं नहीं जानता हूं कि उन तीनों में से यह लाश किसकी है, मगर इस याद के साथ उन तीनों छात्रों के मां-बाप को जिंदगी भर, जिंदगी भर रहना पड़ेगा। यह जिम्मेदारी किसकी है? आम आदमी पार्टी तो दावा करती थी ना कि उन्होंने दिल्ली को स्वर्ग बना दिया है। बार बार इस तरह की तस्वीरें सामने उभर कर आ रही हैं, लगातार इस तरह की तस्वीरें सामने उभर कर आ रही हैं। आम आदमी पार्टी के विधायक दुर्गेश पाठक कहते हैं कि इसमें दोष हमारा नहीं है, दोष उस व्यक्ति का है जो पिछले 15 साल से यहां पार्षद है और यहां पर वो दोष एक बार फिर भाजपा पर मढ़ रहे हैं। सुनिए इस मुद्दे पर दुर्गेश पाठक क्या कहते हैं। दुर्गेश पाठक कहते हैं ये लो लाइन एरिया है, इसी लाइन से पानी बहता है, नाली टूट गई या सीवर टूट गया और पानी बेसमेंट में भर गया। टीमें अपना काम कर रही हैं, भाजपा को भी जवाब देना चाहिए कि उन्होंने क्या किया। पिछले 15 साल से उनका पार्षद था, नाला क्यों नहीं बना? एक साल में तो सारे नाले नहीं बन सकते ना। यहां राजनीति करने की जरूरत नहीं है। दिल्ली से सांसद बांसुरी स्वराज ने करारा प्रहार किया है आम आदमी पार्टी सरकार पर। वो क्या कह रही हैं आपकी स्क्रीन पर।
old Rajendra Nagar की घटना पर भाजपा सांसद बांसुरी स्वराज ने कहा यह बच्चे यहाँ अपना भविष्य संवारने आए थे, लेकिन दिल्ली की सरकार ने स्थानीय लोगों की एक नहीं सुनी। यहाँ के विधायक दुर्गेश पाठक से कहा जा रहा था कि वे नाले की सफ़ाई करवाएँ, लेकिन ऐसा नहीं करवाया गया। बेसमेंट में पूरा पानी भर चुका है और अंदर के फर्नीचर तैर रहे हैं। इस मृत्यु की जिम्मेदार केजरीवाल सरकार है। एक शव बरामद हुआ है, लेकिन जो परिस्थिति है वो और भी भयावह हो सकती है और शव बरामद हो सकते हैं, ऐसा बांसुरी स्वराज कह रही थी जब यह घटना सामने उभर कर आई थी। मगर मैं आपके सामने हृदय चौहान का वो दावा पेश करना चाहता हूँ एक बार फिर। छह बजकर चालीस मिनट पर पहला कॉल किया गया और रेस्क्यू ऑपरेशंस नौ बजे शुरू होते हैं। आखिर पुलिस वहाँ इतनी लेट क्यों पहुँची? यह सवाल तो किया जाएगा ना, आखिर क्यों? सुनिए, दिल्ली की पीडब्ल्यूडी मंत्री आतिशी मरलेना क्या कह रही हैं। आतिशी कहती हैं, दिल्ली में शाम हुई बारिश के कारण एक दुर्घटना की खबर है। Rajendra Nagar में कोचिंग इंस्टीट्यूट की बेसमेंट में पानी भरने की खबर है। दिल्ली फायर विभाग और एनडीआरएफ मौके पर हैं। दिल्ली की मेयर और स्थानीय विधायक भी वहाँ पर हैं। मैं हर मिनट की खबर की जानकारी ले रही हूँ। यह घटना कैसे घटी, इसकी मजिस्ट्रियल जाँच के आदेश दे दिए गए हैं। इस घटना के लिए जो भी जिम्मेदार है उसे बख्शा नहीं जाएगा। दिल्ली की मेयर शेली ओबेरॉय भी वहाँ पहुँची। उनका बयान आपके स्क्रीन पर। जैसे ही हमें पता चला, विधायक दुर्गेश और मैं वहाँ तुरंत पहुँच गए। हमें पता चला कि वहाँ पर ड्रेनेज फट गया है और फ्लैश फ्लड जैसी स्थिति पैदा हो गई है। कुछ देर बाद पूरी स्थिति साफ़ हो जाएगी। जो भी व्यक्ति जिम्मेदार है, चाहे एमसीडी में हो या किसी और विभाग में, उस पर कड़ी कानूनी कार्रवाई की जाएगी, ऐसा शैली ओबेरॉय दावा कर रही हैं। यानी कि देखा आपने, राजनीति शुरू हो गई है। भारतीय जनता पार्टी केजरीवाल सरकार पर दोष मढ़ रही है। केजरीवाल सरकार जो एक लंबे अरसे से दिल्ली की सत्ता पर आसीन है और अब एमसीडी पर भी उनका कब्जा है। अब भी बेशर्मी देखिए, दोष मढ़ रहे हैं भाजपा के ऊपर। आज मैं आपके सामने चंद सवाल रखना चाहता हूँ दोस्तों, और ये सवाल बहुत ज़रूरी हैं। एक नागरिक होने के नाते आपको भी ये सवाल पूछने चाहिए। वो सवाल क्या है आपके स्क्रीन पर? नाले की सफ़ाई क्यों नहीं हुई? लोग गुहार लगाते रहे मगर उनकी बात को अनसुना क्यों किया गया? स्थानीय विधायक दुर्गेश पाठक ज़िम्मेदारी लेंगे? दिल्ली की जो जल मंत्री हैं आतिशी, वो ज़िम्मेदारी लेंगी? बेसमेंट में पानी कैसे भरा? बेसमेंट की परमिशन किसने दी? मॉनसून से पहले क्या तैयारी थी? कहाँ है दिल्ली के सात सांसद? खुद को दिल्ली का बॉस बताने वाले LG विनय सक्सेना ज़िम्मेदारी लेंगे? क्या दिल्ली के LG ने एमसीडी और स्थानीय विधायक को फंड यानी पैसा नहीं जारी किया? यहाँ पर राव कोचिंग इंस्टीट्यूट भी नहीं बच सकता।
आप एक बेसमेंट में एक लाइब्रेरी बना देते हैं, इसकी इजाजत किसने दी? किसने इजाजत दी? किसकी इजाजत से बेसमेंट में यह बन गया? क्योंकि जाहिर सी बात है ऐसी दुर्घटना हो सकती थी, प्लानर्स के दिमाग में यह बात होनी चाहिए, मगर हकीकत यह है ये कोचिंग संस्थान सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना जानते हैं और उसके अलावा कुछ नहीं। बताइए ना दोस्तों, क्या राव कोचिंग इंस्टीट्यूट को कटघरे में रखा जाएगा? क्या इस बात की पड़ताल की जाएगी कि बेसमेंट में वो लाइब्रेरी बनाने की इजाजत किसने दी, किसने पैसा खाया? यह सवाल और यह पड़ताल तो होनी चाहिए ना।
कल शाम को old Rajendra Nagar से एक बेसमेंट में पानी भर जाने की खबर आई थी, जिसको मिलते ही एक search and rescue operation launch किया गया था, जिसमें दिल्ली पुलिस के अलावा दिल्ली फायर सर्विस और एनडीआरएफ के पर्सनल भी शामिल थे। ये सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन खत्म होने के बाद बेसमेंट से टोटल तीन बॉडी मिले, उनकी पहचान कर ली गई है और उनके परिवारजनों को हमने सूचना दे दिया है। उनकी पहचान हुई है इस प्रकार: श्रेया यादव जो कि अंबेडकर नगर यूपी की रहने वाली थी, तानिया सोनी जिनका परमानेंट एड्रेस तेलंगाना का था, और नेविन डेल्विन जो एर्नाकुलम केरला के रहने वाले थे। इसके अलावा हमने एफआईआर भी इसमें रजिस्टर कर लिया है। ये एफआईआर Rajendra Nagar थाने में दर्ज किया गया है अंडर सेक्शन 105, 1061, 115(2, 290 एंड 35 बीएनएस। ये एफआईआर वो कोचिंग सेंटर बिल्डिंग के मैनेजमेंट, वहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम को जो देखभाल करते हैं उनका, और ऐसे लोग जिनका रोल इन्वेस्टिगेशन में आएगा उन सबके खिलाफ। अभी हमने दो लोगों को इसमें डिटेन किया है जो कि उस कोचिंग सेंटर के ओनर और कोऑर्डिनेटर हैं। इसमें फर्दर इन्वेस्टिगेशन जारी है और जो भी इसमें इन्वेस्टिगेशन में दोषी पाए जाएंगे उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
हमारे तीन छात्र मर चुके हैं और अगर 22 जुलाई की घटना को शामिल किया जाए तो चार छात्रों की मौत हो चुकी है। सबकी उम्र 25 से 26 साल। अगर ये लोग कामयाब हो जाते तो कल को सिविल सर्विसेज में होते, मगर आज यह संदेश उन तमाम छात्रों के लिए जो आईएएस की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। कल को अगर आप आईएएस बन जाएं या कोई बड़ा अफसर बन जाएं तो आप इस बात पर गौर कीजिएगा, आपकी निगाह होनी चाहिए ऐसी इन तमाम घटनाओं पर जहां इस तरह की बड़ी दुर्घटना हो सकती है। तीन छात्रों की मौत आसान बात नहीं है दोस्तों। इस देश में जान की कोई कीमत नहीं है। मुंबई में एक इलीगल होर्डिंग गिर जाता है, कई लोगों की मौत हो जाती है, भगदड़ मचती है। हाथरस में 121 लोगों की मौत हो जाती है, कम से कम 116 औरतें, यानी कि 116 परिवार बर्बाद हो गए। और अब चार छात्रों की मौत, क्या इस देश में जान की कोई कीमत है?
अरे किसी ना किसी को तो ज़िम्मेदारी लेनी पड़ेगी ना। दिल्ली के LG विनय सक्सेना अपने आप को दिल्ली का बॉस बताते हैं, क्या यह आदमी ज़िम्मेदारी लेगा? इनको तो चुनकर भी नहीं लाया जाता ना। इन्होंने सारी ताकत को अपने हाथ में ले रखा है। कई बार इनके सामने केजरीवाल सरकार बेबस हो जाती है। और मैं एक बात स्पष्ट कर दूँ, मैं ये बात इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि केजरीवाल सरकार ज़िम्मेदारी से बच सकती है। जी नहीं, आपने दिल्ली मॉडल की बात की थी। <laughs> आप दिल्ली के कुछ हिस्सों को वेनिस में तब्दील कर देना चाहते हैं। नहीं साहब, आज की तारीख में बेसमेंट में पानी भर जाता है, एक बारिश होती है और दिल्ली की पोल खुल जाती है, और आज से नहीं कई सालों से हो रहा है। कुछ नहीं बदला है दिल्ली में। आप बड़े बड़े दावे कर लीजिए, आप न्यूज चैनल्स में करोड़ों रुपए देकर मिस्टर केजरीवाल, हालाँकि आप जेल में हैं मगर मुख्यमंत्री आप हैं अब भी, आप करोड़ों रुपए का विज्ञापन देकर अपनी बड़ाई करा सकते हैं, मगर हकीकत यह है कि अब भी बेसमेंट में पानी भरता है और लोगों की मौत होती है। यह है हकीकत mister Kejriwal. Your Delhi model stands exposed. Delhi के सात सांसद, you stand exposed. Delhi के LG, you stand exposed. आप पूरी तरह से आपका पर्दाफाश हो गया है। इस इलाके के विधायक दुर्गेश पाठक वो कटघरे में है, एमसीडी कटघरे में है। शैली ओबेरॉय को सवालों के जवाब देने होंगे। यह मौत आसान नहीं है दोस्तों, यह हत्या है और इसके अलावा कुछ नहीं। ज़िम्मेदारी लेनी होगी और कोई ज़िम्मेदारी से नहीं बच सकता, क्योंकि सवाल हमारे बच्चों का है। मैं यही उम्मीद करता हूँ कि 25 साल की श्रेया, 28 साल का नेविन और 25 साल की तान्या, इन तीनों के परिवार वक्त गुजरने के साथ संभल जाएँगे। ये तकलीफ, इसका समाधान उन्हें कभी नहीं मिलने वाला है। ज़िंदगी भर वो उनकी याद में जीने वाले हैं। मैं आपको बता नहीं सकता हूँ, इस कार्यक्रम को मुझे बार बार रोकना पड़ा इसे शुरू करने के लिए, बार बार रोकना पड़ा, क्योंकि आसान नहीं होता है एक पत्रकार को इस तरह की खबरें करना जब हमारे बच्चे सरकारी लापरवाही की वजह से इस तरह से मौत के घाट उतार दिए जाते हैं, इस तरह से उनकी हत्या कर दी जाती है। जी हां, हत्या, इस शब्द को मैं बार बार दोहराऊँगा। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।